दोस्तों, बहुत से ऐसे कमेंट आते हैं कि सर दूध तो पूरा बढ़ गया पर फैट नहीं आ रहा, दूध सस्ता बिकता है, क्या करें? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे घरेलू उपाय, घरेलू नुस्खे बताऊंगा जिससे दूध में पूरा फैट बढ़ जाएगा और दूध की मात्रा भी बढ़ जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है वो भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ ਰਾਮ।
दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम रोज़ाना डेयरी फार्मिंग की या फिर पशुपालन की जानकारी भरी वीडियो अपने इस चैनल पर लेकर आते रहते हैं, जिनसे जानकारी लेकर आप अपने पशुपालन को काफ़ी ऊंचाइयों तक लेकर जा सकते हैं और कम से कम खर्च में ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा अपने डेयरी फार्मिंग से या अपने पशुपालन से कमा सकते हैं। तो इसके लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप अपनी गाय भैंस के दूध में फैट की मात्रा बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए जो सबसे पहला काम आपने करना है वो ये करना है कि जब आप दूध निकालते हो तो दूध का कुछ 10% हिस्सा चारों थनों में से जो पहला दूध है उसका 10% हिस्सा एक अलग बर्तन में निकाल कर एक तरफ रख दें और जो बाद वाला दूध है वो पूरा निकाल कर वो आप डेयरी पर बेच सकते हैं। उसमें बहुत ज़्यादा फैट मिलता है क्योंकि जो पहले वाला हिस्सा होता है उसमें फैट की मात्रा कम होती है, तो वो एक तरफ निकाल के रख दे, वो आप घर पर यूज कर सकते हैं। और अगर आप अच्छी फैट लेना चाहते हैं तो जो बाद वाला दूध होता है वही डेयरी पर जाकर बेचे, उसमें अच्छा फैट आपको मिलेगा। तो एक ये तरीका था। दूसरा तरीका क्या है दोस्तों कि जब आप दूध निकालते हो तो दूध निकालने से पहले आपने अपनी गाय भैंस को पानी नहीं पिलाना है। दूध निकालने के बाद ही आपने अपनी गाय भैंस को पानी पिलाना है, क्योंकि दोस्तों पहले आप पानी पिलाओगे तो भी उससे भी दूध में फैट की मात्रा कम आती है। बाद में पिलाते हो तो फिर दूध प्योर होता है, उसमें फैट की मात्रा ज़्यादा होती है। तो दूसरा ये तरीका था। तीसरा तरीका क्या है दोस्तों, तीस, तीसरा तरीका है दोस्तों सरसों का तेल। सरसों के तेल से बहुत ज़्यादा फैट की मात्रा बढ़ती है, लेकिन ये आपने लिमिट में देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा सरसों का तेल दोगे तो उसका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये हमेशा आपने लिमिट में देना है। लिमिट में कितना देना है, 50 से 100 एम एल आपने डेली का देना है।
आपके पशु का वेट कम है, वज़न कम है तो आप उसे 50 एम एल रोज़ का दे सकते हैं। और अगर आपके पशु हैवी वेट वाला है, ज़्यादा वज़न वाला है तो आप उसको 100 एम एल डेली का दे सकते हैं। डेली भी आपने नहीं देना है, एक दिन छोड़कर एक दिन देना है 50 से 100 एम एल और ये 10 दिनों तक ही आपने देना है। चौथा जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है बाईपास फैट। बाईपास फैट क्या होता है दोस्तों, जो भी आपके पशु चारा खाते हैं, पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो गाय भैंस है उनमें चार पेट होते हैं। बाकी जो दूसरे पशु है, घोड़ा, बकरी वगैरह जो भी हैं, उनमें एक एक पेट होता है, लेकिन जो गाय और भैंसें होती हैं उनमें चार पेट होते हैं। तो पशु जो भी चारा, फीड, दाना बंटा खाते हैं वो पहले उसके पहले पेट में जाता है, जिसको रोमन बोलते हैं। वहाँ पर उसका पाचन वगैरह होता है और फिर वो जाकर शरीर में अपना काम करता है। लेकिन दोस्तों जो ये बाईपास फैट है ये रोमन में नहीं जाता है, कोई और दूसरे तीसरे चौथे पेट में नहीं जाता, ये सीधा शरीर में जाकर लगता है और तुरंत अपना असर दिखाता है। तो ये बाईपास फैट देना बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने गाय भैंस का दूध बढ़ाना चाहते हैं तो। तो दोस्तों ये बाईपास फैट गाय भैंस के दूध में फैट की मात्रा बढ़ाने के लिए सबसे बेस्ट चीज़ है, ये तो देना ही देना चाहिए। और ये आप डेली का 300 से 400 ग्राम जो जो दाना मिश्रण या फिर फीड वगैरह जो भी आप अपने गाय भैंस को खिलाते हैं उसमें मिलाकर दे सकते हैं 300 से 400 ग्राम डेली का। ये आधा किलो भी डेली का दे दो तो भी कोई नुकसान नहीं है, उसका फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। और एक बात बता दूं दोस्तों, अगर आप सरसों का तेल देते हैं तो वो कुछ पशुओं को सूट करता है, कुछ को नहीं, और कुछ पर वो अपने साइड इफ़ेक्ट भी दिखाता है, कुछ के लिए नुकसान भी दिखाता है सरसों का जो तेल है। लेकिन ये बाईपास फैट जो है ये हमेशा फ़ायदा ही फ़ायदा करता है। ये दूध में फैट की मात्रा तो बढ़ाता ही है, साथ में पशुओं का दूध भी काफ़ी हद तक बढ़ाता है। तो इसका तो आप जब प्रयोग करते हैं तो उसका फ़ायदा ही फ़ायदा होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपनी गाय भैंस को खाने के लिए खल देते हैं, खल कौन सी, सरसों की खल और बिनौले की खल, ये दो तरह की खल अगर आप अपनी गाय भैंस को खाने में देते हैं तो उससे भी फैट की मात्रा काफ़ी बढ़ती है। और जो फैट बढ़ाने वाला आखिरी तरीका है वो ये है दोस्तों कि आप अगर अपनी गाय भैंस को हरा चारा देते हैं तो उसमें फैट कम होता है, लेकिन जो सूखा चारा देते हैं तूड़ा वगैरह, उससे भी फैट की मात्रा बढ़ती है। तो दोस्तों ये थे कुछ घरेलू तरीके जिनसे आप अपनी गाय भैंस के दूध में फैट की मात्रा काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं। इनसे फैट की मात्रा भी बढ़ती है और पशुओं का दूध भी बढ़ता है। तो ये पाँच छः तरीके मैंने बताए, सभी बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही ज़्यादा दूध और फैट को बढ़ाने वाले हैं। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक से भी ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दूसरे पशुपालक भाइयों के साथ, ताकि वो भी वीडियो से जानकारी लेकर फ़ायदा उठा सके। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।